Hello Friends, Welcome to Technical Group दोस्तो आपने अक्सर देखा होगा कि जब भी आप YouTube पे चैनल बनाते हैं तो आपका चैनल होता है वो सर्च में नहीं आता है तो ऐसे में आपके चैनल की कंटेंट जोते हैं वो सर्च में नहीं आते हैं दोस्तो इस सेटिंग्स को आप अपने चैनल पर ज़रूर कर दिएगा ताकि आपका चैनल सर्च में आए और जल्दी से ग्रो कर सके तो उसके लिए आपको क्या करना है आपको अपने चैनल के डैसबोर्ड को ओपन करना है यहने कि जब आप करों qrob ब्राउंजर पर वीजिट करेंगे तो आप मोंबायल से भी कर सकते हैं ठीक है तो डैसबोर्ड पर आप को बिघ्ट करना है after जब राक्क पर बिजट करेंगो तो आपको इस परकार का कुछ इंट्रफेस हो ओगा प्रेकार से प्रेकार के जहां पर आपको जनर्ल चैनल डिफॉल्ट्स पर्मिशन क्म्यूटि एग्रिमेंट्स इस प्रिकार के आप tulee यह जो जो है वो जो option होंगे वो सो कर रहे होंगे दूस्तों अगर आप हुआ चनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करिएगा क्योंकि हम आपके चैनल के लिए best information जरूर लेके आते हैं दूस्तों आपको क्या करना है settings करने के लिए आपके अपने चैनल पर settings करने के लिए पर क्लिक करना है ठीक है चैनल पर छैसी 我們的 सुंसरे कंट्री आती है ठीक है यहँ पर अगर लोंग करते हैं पाकस्तान से ईहां से जहां से भी आप लूंग करते हैं ठीक हैं तो आपको उस कंट्रीum यहां पर पे फिल करके रखना है कि आप किस देश से ब्लॉंग करते हैं कंट्री फिल करने के बाद keywords पे बात आती है keywords जो की बहुत ही important है channel को grow करने के लिए channel को सर्च मिलाने के लिए तो keywords में आप देखेंगे कि आपको पांसो words लिखने के लिए मिलते हैं ठीक है तो आपको यहाँ पे keywords लिखने होते हैं बहुत ही important keywords जो की आपके channel से संबंदित हैं आपके topic से संबंदित हैं जो भी आप content बनाके YouTube पे अपने channel पे डालते हैं उनसे related यहाँ पे keywords आपके channel पे होने चाहिए अगर आप keywords नहीं लिखत इसे बनाने हैं अपने channel से लिए ताकि आपका channel जल्द से जल्द ग्रो करे और आपके channel पे जो content है वो जल्दी ग्रो करें ठीक है तो यह चीजा आपको ध्यान रखने है की keyword आपको क्या लिकने हैं अपने content से related अपने channel से data parameter यहाँ पर keyword जो है वह आपको mention करने हैं ठीक है 500 words maximum आप लिख सकते हैं आप उसके बाद आपको save करना है save करने के बाद आप देखेंगे कि आपको जो channel है वो सर्च में आने लगेगा ठीक है तो ये चीज़ आपको ध्यान रखने हैं तो अगर आपको वीडियो helpful लगा हो आपके जो problem थी वो अगर आप solve हो रही हो तो हमाई channel को subscribe जरूर करिएगा ताकि हम next video आपके साथ जल्द से जल्द साजा कर सके और आपको notification सबसे पहले मिल सके तो thank you friends for watching जहन्द